नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी आज की इस वीडियो में। एक भाई का कमेंट आया था कि acting school ज्वाइन करने से पहले आखिर हमें किन किन बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है है ना, ताकि आगे चल के हमारे साथ किसी भी तरह का कोई फ्रॉड ना हो। तो सबसे पहले भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि ये सवाल ना आपका नहीं है, ये बहुत से लोगों के मन में होता है ना। तो मैं आपके माध्यम से उन सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि आखिर acting school ज्वाइन करने से पहले आपको ऐसी कौन सी मोस्ट इम्पोर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो देखो भाई, बहुत से लोगों में ना ये गलतफहमी होती है कि जो बड़े acting school होते हैं ना, जिनकी फीस हाई फाई होती है, जिनका एक लाख, डेढ़ लाख, तीन लाख जो सिलेबस का चार्ज लेते हैं ना, वो बहुत अच्छे होते हैं। अगर आप वहाँ से acting सीखते हैं तो वो लोग आपको मूवी में काम दिला देंगे, है ना। वहाँ का जो सर्टिफिकेट होता है उसकी बहुत वैल्यू होती है, उसके माध्यम से आपको जल्दी काम मिलेगा। तो मेरे ख्याल से ना भाई ये लोगों के अंदर बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है, है ना भाई, ऐसा नहीं होता है। जो छोटे acting school होते हैं जिनकी फीस हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार या फिर जो पूरा सिलेबस करवाने का तीन महीने का, छः महीने का दस हज़ार, बीस हज़ार चार्ज करते हैं ना भाई, वो भी काफ़ी अच्छे हैं, वहाँ से भी आप सीख कर काफ़ी आगे जा सकते हो। तो आप इस बात का ध्यान जरूर रखें। तो नंबर वन गाइस ये कि जब भी आप किसी भी acting school जाते हो ना, तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि वो लोग जेन्युइन है या फ्रॉड। अब जेन्युइन और फ्रॉड का पता कैसे लगता है? देखो, जो लोग आपको बड़े-बड़े सपने दिखाते हैं, जो लोग आपसे ऐसी बातें करते हैं ना कि अगर आप हमारे यहाँ से acting सीखते हैं तब हम आपको मूवी में काम दिला देंगे, है ना, हमारे यहाँ से अगर आप acting सीखते हैं तब आप बहुत आगे चले जाओगे, हमने दस हज़ार बीस हज़ार बच्चों को सिखाया है, वो आज अच्छा काम कर रहे हैं। यानी कि गाइस जो लोग आपको उत्साह करते हैं, है ना, जो आपको बड़े-बड़े सपने दिखाते हैं कि आप हमारे यहाँ से acting सीखो तब आपके ये सपने पूरे हो जाते हैं। देखो भाई, जो अच्छे लोग होते हैं, जो सच्चे लोग होते हैं ना, वो कभी भी आपसे इस तरह की बातें करते ही नहीं है, है ना, कि हम आपको काम दिलवा देंगे, है ना। वो कभी भी आपको सपने नहीं दिखाते हैं, वो हमेशा आपको रास्ता दिखाते हैं, है ना। तो आप इस बात को समझो। नंबर टू है गाइस, जिस भी आप टीचर से acting सीखने जा रहे हो ना, आप उस टीचर का थोड़ा बैकग्राउंड भी चेक करें, है ना, कि आखिर उन्होंने अभी तक क्या-क्या हासिल किया है। और देखो गाइस, मैं ना आपको दोबारा बता रहा हूँ कि आप हमेशा acting उनसे सीखो जिनकी बातें आपको समझ में आती है। जो भी टीचर आपको acting सिखा रहा ना, अगर आपको उनका सिखाने का तरीका अच्छा लगता है ना, तभी आप उनसे acting सीखो, चाहे वो टीचर कितना ही हाई फाई लेवल का क्यों ना हो। अगर उसकी बातें, अगर उसकी टेक्निक आपको समझ में नहीं आती ना, तो भाई वहां से सीखना सही नहीं है बिल्कुल भी। नंबर थ्री गाइस, बहुत से acting school ऐसे होते हैं ना जो अपने सिलेबस को काफ़ी लंबा करते हैं, है ना भाई। देखो ये बात है ना आपको बहुत ही कम सुनने को मिलती है। जो बातें, जो टेक्निक आपको दस दिन के अंदर ही समझाई जा सकती थी, बताई जा सकती थी ना, वही बातें आपको बताते हैं दो महीने में, है ना। अब देखो भाई ये ना मैं आपको बहुत ही अंदर की बातें बता रहा हूँ, है ना, और ये लोग समझ नहीं पाते, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान जरूर रखें। तो I hope दोस्तों जब भी आप acting school जाते हो एडमिशन के लिए ना, तब आप इन बातों का ध्यान जरूर रखें, ठीक है ना। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।